हाल ही में बॉलीवुड ने अपने एक सितारे को खो दिया और बीती रात म्यूजिक डायरेक्टर और सिंगर वाजिद खान इस दुनिया को अलविदा कह गए। उनके निधन के बाद से ही बॉलीवुड गम में डूबा हुआ है। आज वाजिद को दफनाया गया, जहां उनके कई खास लोग मौजूद थे। वाजिद को इरफान खान के पास ही दफनाया गया है और वाजिद के निधन के बाद से बॉलीवुड शोक में डूबा हुआ है। और ऐसे में वाजिद का एक और वीडियो सामने आ रहा है जिसे देखकर फैंस की आंखों से आंसू निकल रहे हैं। इस वीडियो में वाजिद हॉस्पिटल में नजर आ रहे हैं, जहां वो हॉस्पिटल के बेड पर बैठे हुए हैं। उनके हाथ में सिरिंज लगी है, बॉटल चढ़ रही है और इस हालत में भी वो Hud Hud दबंग गाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है और इस वीडियो को वाजिद खान के last video के तौर पर शेयर किया जा रहा है। इस वीडियो में वाजिद को पहचानना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि वो काफ़ी कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। साथ ही वाजिद को हमेशा शेविंग में देखा जाता है, लेकिन इस वीडियो में उनके चेहरे पर शेविंग नहीं दिखाई दे रही है। वो बिल्कुल क्लीन शेव नज़र आ रहे हैं। सोशल मीडिया पर वाजिद का चवालीस सेकंड का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो Hud Hud दबंग गाना गा रहे हैं। ये गाना गाते हुए उनकी ज़ुबान थोड़ी लड़खड़ाती हुई नज़र आ रही है क्योंकि वो काफ़ी कमज़ोर दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इस जिंदा दिल इंसान के चेहरे पर हंसी दिखाई दे रही है, जो कि उनकी पहचान थी। वीडियो के आखिर में वाजिद लव you brother कहते हुए भी नजर आ रहे हैं। बीमारी के चलते वाजिद की हालत कुछ ठीक नहीं थी, वो काफ़ी दुबले हो गए थे और उन्हें काफ़ी कमज़ोरी भी थी। ये वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है। वाजिद की मौत पर अक्षय कुमार, salman khan और प्रियंका चोपड़ा, प्रीति जिंटा, सलीम मर्चेंट, अदनान सामी, मीका सिंह, सोनू निगम, विशाल ददलानी, परिणीति चोपड़ा, वरुण धवन जैसे सितारों ने दुख जताया है और परिवार के प्रति संवेदनाएं जाहिर की हैं। और इसी वक्त में वाजिद का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जो वाजिद के फैंस लगातार शेयर कर रहे हैं। इस वीडियो को वाजिद का आखिरी वीडियो बताया जा रहा है। ये एक ऐसे संगीतकार थे जिन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री को तमाम यादगार नगमे दिए हैं, जिनके चलते वो हमेशा लोगों के दिलों में जिंदा रहेंगे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.